मासूम बच्ची के साथ दरिंदीगी का एक हैरान करने वाला मामला सामने आया है जहां 3 साल की बच्ची को आईस्क्रीम का लालज देकर 26 साल के आरोपी ने उसके साथ तुशकर्म किया पोलिस ने आरोपी के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है वहीं मासूम को गंभीर हालत में भरती कराये गया है बच्ची से बलातकार जैसी हवानियत का आरोपी युवाग दिल्ली में ही मजदूरी करता है कुछ दिन पहले ही वो अपनी पत्नी की डिलिवरी करवाने उसके माय के आया था आरोपी मासूम बच्ची को आईस्क्रीम का लालज देकर उसे गाउं में बन पर पहुची जा मासूम लहूलोहान हालत में पड़ी मिली पुलिस ने तकाल उसे अस्पताल में भड़ती कराया जहां उसकी हालत गंभीर बताई जा रही है पुलिस ने आरोपी को गर अफ्तार कर लिया है उससे पूश्टाच की जा रही है एक छोटी बच्ची है तीन साल की इसको एक एक व्यक्ति जो की ढूंडंड थानव अमीटा चेतर का रहने वाला था और उसकी ससुराल सिंग्रोमेथी वह आया हुआ था वह इसको आइसक्रीम दिलाने के भाने लेके गया और स्टॉप दैम के पास जाके इसने दुश्ट्रति किया जब यह लड़क तो पुलिस को सूचना दी गई डायल हंड्रेट पे इसका पुलिस पहुँची और बच्ची को जब ढूंडा गया तो इस्टॉप दैम के पास अस्टवर्स थालत में बच्ची मिली और आरोपी भी वहीता उसको पकड़ा गया और इसके बाद बच्ची को तुरंत यहां ज शक्ति करण के उद्धिश से समवेधन शिल मुख्यमंत्री शिवरा सिंग चौहान द्वारा मुख्यमंत्री लारली बहना योजना का उपहार सभी पात्र महिलाओं को दिया गया है इसके तहद उन्हें प्रतिमाह एक हजार रुपे दिये जाएंगे ये राशी सीधे उनके बैंक खातों में पहुँचाई जाएगे योजना की प्रत्रिया बहसरल और निशुल को है योजना से जुड़ने के लिए बहनों को कहीं भटकने की आवश्यक्ता भी नहीं है दस जून को पहली किस्त बहनों के खाते में आजाएगी एक हजार रुपेया की पहली किस्त योजना से जुड़ी अधिक जानकारी हेलप लाइन नंबर 0752700800 एवं वेबसाइट cmladlibehna.mp.gov.in पर ब्राप्त की जा सकती है वो खबरें जो आपके काम की है वो खबरें जो आपके लिए जरूरी है हर आम और खास से चुड़े मसले हर मसले का सटीक विश्लेश हम करते हैं सट्यका अनवेशा दखल नियूज आपके हक्त में आप देख रहे हैं दखल नियूज